जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिल्ली पुलिस कांस्टेबल नोटि कांस्टेबल के बारे में। Delhi police constable notification out हो चुका है। इसका क्या क्राइटेरिया है, एग्जाम कब होने वाली है, एग्जाम का प्रोसेस क्या रहेगा, एग्जाम का सिलेबस क्या रहेगा, कितनी पोस्ट है, फुल डिटेल बताने वाले हैं, वीडियो में बने रहिए। तो बात करने वाले हैं दिल्ली पुलिस कांस्टेबल नोटिफिकेशन के बारे में। तो इसका नोटिफिकेशन जो है जारी कर दिया गया है और इसमें DELHI POLICE RECRUITMENT 2023 का जो एग्ज़ाम पैटर्न है, पोस्ट है, यह कांस्टेबल का है, जिसमें कि मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट के लिए है और सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस कांस्टेबल पोस्ट के लिए मेल फीमेल वैकेंसी का अनाउंसमेंट किया गया है। तो आइए आगे बात करते हैं। इसका एज एज लिमिट जो है यह अठारह से पच्चीस साल एज लिमिट दिया गया है और इसका जो फॉर्म अब फिलअप डेट दिया गया है एक सितंबर से स्टार्ट हो रहा है। एंड अगर हम नेक्स्ट बात कर ले तो दिल्ली पुलिस कांस्टेबल नोटिफिकेशन जो है यह आउट हो चुका है। इसका जो ऑफिशियल नोटिस है अगर आप वो डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइनिंग कर सकते हैं या फिर गूगल से सर्च करके दिल्ली पुलिस का ऑफिशियल वेबसाइट से इसका नोटिफिकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसमें जो क्या क्या प्रोसेसिंग क्राइटेरिया है उन सभी पे बात करने वाले हैं, आइए। तो यहाँ एक बार दिल्ली पुलिस कांस्टेबल रिक्रूटमेंट का ओवरव्यू देख लेते हैं। यह जो फॉर्म है यह मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट के लिए है, बोथ कैंडिडेट के लिए है। एग्जामिनेशन 2023 है, गवर्नमेंट अप्रेंटिस अप्लाई है और अप्लाई डेट जो है एक सितंबर 2023 से स्टार्ट हो रहा है। और नेक्स्ट अगर हम बात कर ले तो नेक्स्ट है हमारा यहाँ इसका कुछ डिटेल्स दिया गया है। तो इसमें एग्ज़ाम का जो कंडक्ट बॉडी है यह SSC द्वारा एग्ज़ाम कंडक्ट कराया कराया जाएगा, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा। और जो पोस्ट नेम है दिल्ली पुलिस कांस्टेबल 2023, पोस्ट जो है यह कांस्टेबल है मेल फीमेल दोनों के लिए। और टोटल पोस्ट जो है सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस पोस्ट है और गवर्नमेंट जॉब है। अप्लाई मोड जो है आपका ऑनलाइन है और अप्लाई जो है आपका एक सितंबर से लेकर तीस सितंबर तक आपका अप्लाई डेट है। और नेक्स्ट की अगर हम बात कर ले तो अप्लाई आपको जो है इसका ऑनलाइन प्रोसेस है और एग्ज़ाम भी आपका ऑनलाइन होगा। और इसमें अगर सैलरी की बात कर ले पे स्केल की तो वह इक्कीस हज़ार सात सौ से उनसठ हज़ार उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपया पे स्केल है। यह पे स्केल लेवल थ्री का है। और जॉब लोकेशन जॉब लोकेशन जो है यह दिल्ली है। दिल्ली में आपको कहीं भी जॉब दिया जा सकता है। अगर हम अब इम्पोर्टेंट डेट की बात कर ले तो इसका इम्पोर्टेंट डेट जो है यहाँ दिया गया है कांस्टेबल डेट दो हज़ार तेईस, the exam to be hold on. Exam date जो है यह चौदह नवंबर से पाँच दिसंबर के बीच में दिया गया। तो एग्ज़ाम आपका कब होगा? चौदह नवंबर से पाँच दिसंबर में एग्ज़ाम होगा। और नेक्स्ट अगर हम बात कर ले तो नेक्स्ट इसमें है यहाँ कुछ इम्पोर्टेंट डेट दिया गया है, तो यह डेट तो आपको हम बता ही दिए हैं। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम, देखिए यहाँ कुछ डिटेल एक्स्ट्रा दिया गया है। आपका ऑनलाइन स्टार्ट हो रहा है एक सितंबर से तीस सितंबर तक चलेगा। उसके बाद लास्ट डेट जो है पेमेंट करने का यह तीस सितंबर तीस सितंबर तक है और इसका एडमिट कार्ड जो है यह नवंबर 2023 में दे दिया जाएगा। और दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का एग्ज़ाम जो है यह चौदह नवंबर से पाँच दिसंबर तक एग्ज़ाम होने वाला है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम इसका वैकेंसी तो आपको बता ही दिया, सात हज़ार पाँच सौ सैंतालीस पोस्ट है। यहाँ कैटेगरी वाइज वैकेंसी दिया गया है, अगर आप देखना चाहे तो देख सकते हैं किस कैटेगरी में कितना वैकेंसी है। नेक्स्ट है आप इसका फॉर्म कैसे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट बात आता है एप्लीकेशन फ़ी का। तो SSC का कोई भी एग्ज़ाम हो, जो एग्ज़ाम SSC कंडक्ट कराती है, सभी का एप्लीकेशन फ़ीस सौ रुपया मात्र होती है। तो यहाँ एस टी, एस टी और एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट को छोड़कर सभी कैंडिडेट कैंडिडेट को सौ रुपये पेमेंट करना है। यहाँ स्ट्रक्चर से आप देख सकते हैं एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट को छोड़कर और फीमेल सारे कैंडिडेट को छोड़कर जितने भी कैटेगरी है सभी को सौ रुपये पेमेंट करनी है। अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर ले, योग्यता क्या हो, क्या है, तो इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है टेन प्लस टू यानी कि ट्वेल्व क्लास पास हो। अगर ट्वेल्व क्लास आप किसी भी ऑर्गेनाइज बोर्ड से पास है तो आप इसके लिए एलिजिबल है। एज लिमिट की बात कर ले तो कुछ स्टूडेंट होगा जिसका एज एक्सपायरी में होगा, तो एज लिमिट जो है यहाँ एक सात दो हज़ार तेईस से दिया गया है, तो एक एज लिमिट यह आपका रहने वाला है। इससे अगर आपका अठारह से पच्चीस के बीच में आता है तो आप इसमें जा सकते हैं। कुछ कैंडिडेट को यहाँ छूट दिया गया है, पाँच साल के लिए छूट दिया गया और तीन साल के लिए छूट दिया गया है। तो एस टी एस टी में जितने लोग हैं उसे पाँच साल का छूट दिया गया है और ओ बी सी वाले को तीन साल का छूट दिया गया है। नेक्स्ट देख लेते हैं हम इसका फिजिकल क्या रहने वाला है। फिजिकल स्टैंडर्ड जो होता है या फिजिकल का यहाँ डिटेल्स दिया गया है। तो हाइट जो है कैटेगरी गिवन बिलो एक सत्तर सेंटीमीटर हाइट होनी चाहिए और हाइट होनी चाहिए। और नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं तो इसका चेस्ट जो है यह इक्यासी से पचासी सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए, फुलाने पर चार सेंटीमीटर बढ़ना चाहिए। एंड फीमेल कैटेगरी का एक सत्तावन हाइट होनी चाहिए और चेस्ट तो फीमेल कैटेगरी में काउंट नहीं, मेजरमेंट नहीं किया जाता है। नेक्स्ट देख लेते हैं इसका जो प्रोसेस होता है फिजिकल का, तो इसमें जो रनिंग होता है रेस, ये सोलह सौ मीटर का होता है और लॉन्ग जंप चौदह फीट का होता है, हाई जंप तीन पॉइंट नौ फीट का होता है। और यहाँ एज वाइज दिया गया है मेल के लिए, अगर कोई कैंडिडेट तीस साल के नीचे है तो उसके लिए छः मिनट में सोलह सौ मीटर रनिंग है, चौदह फीट हाई जंप है और तीन पॉइंट नौ फीट हाई जंप है। यह तीस साल के नीचे वाले कैटेगरी है। अगर कोई कैंडिडेट तीस से चालीस साल के बीच है तो उसके लिए यह सारी क्राइटेरिया है, उसे सात मिनट में रेस पूरा करना है और तेरह फीट उसका लॉन्ग जंप है और तीन फीट छः इंच उसका हाई जंप है। और चालीस साल से ऊपर वाला कोई कैंडिडेट है उसके लिए आठ मिनट में रेस कंप्लीट करना है और बारह फीट का हाई लॉन्ग जंप है और तीन पॉइंट तीन फीट का हाई जंप है। और यह फीमेल कैंडिडेट का कैटेगरी है, ये फीमेल का है, तीस साल के नीचे, तीस से चालीस साल और चालीस से पचास साल के बाद। अब इसका प्रोसेस क्या होने वाली है, सिलेक्शन प्रोसेस, उसमें हम बात करने वाले हैं। इसमें कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, हंड्रेड मार्क का एग्जाम होता है। और इसमें फिजिकल जो होगा या क्वालिफाई नेचर का है, फिजिकल में कोई आपको मार्क्स नहीं मिलेगा, केवल आप क्वालिफाई करेंगे। तो इसमें जो पैटर्न आता है हिंदी इंग्लिश दोनों पैटर्न में आपको क्वेश्चन मिलता है। और सिलेबस अगर बात कर ले तो रीजनिंग, जनरल नॉलेज और मैथ्स सभी क्वेश्चन पच्चीस पच्चीस रहते हैं, पच सॉरी रीजनिंग जो है ये पच्चीस रहते हैं, पच्चीस मार्क्स का रहता है। और जनरल नॉलेज और करेंट अफेयर्स जो है पचास नंबर का, पचास क्वेश्चन पचास नंबर का रहता है। और मैथ की बात कर ले तो पंद्रह क्वेश्चन पंद्रह मार्क्स का होता है। और कंप्यूटर फंडामेंटल कुछ एक्सेल, एम एस वर्ड, कुछ इंटरनेट सॉफ्टवेयर होता है, इसमें दस नंबर का होता है, जिसमें दस न, दस अंक का होता है, दस नंबर दिया जाता है। टोटल हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन आता है, हंड्रेड मार्क्स आपको दिया जाता है और नब्बे मिनट का आपको टाइम दिया जाता है। तो गाइस ये टोटल ओवरव्यू था। अगर आप फॉर्म फिलअप नहीं किए हैं तो फॉर्म फिलअप स्टार्ट है, आप फॉर्म भर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। धन्यवाद।